गुड मॉर्निंग, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप लोग ठीक होंगे। जैसा कि आप लोगों को पता है कि पिछली लेक्चर में हम लोगों ने कोशिका के कुछ बेसिक चीज़ों के बारे में अध्ययन किया था, जिसमें हमने देखा था कि कोशिका का विभाजन कैसे होता है, जीवित कोशिका की खोज किसने की थी, मृत कोशिका की खोज किसने की थी, ठीक है। साथ ही साथ आपने देखा कि फादर ऑफ बैक्टीरियोलॉजी किसको कहा जाता था, हमने देखा था कि कोशिका सिद्धांत किसको दिया था। इन सब चीज़ों की चर्चा हम लोगों ने की थी। उसके बाद हम लोगों ने कोशिका के अंग के बारे में अध्ययन को स्टार्ट किया था, जिसमें हम लोगों ने माइटोकॉन्ड्रिया, आपका जीव द्रव्य, इन सब चीज़ों के बारे में पढ़ा था। अब हम लोग इससे आगे की चर्चा को कंटिन्यू करेंगे। उसमें आज जो हम सबसे पहले देखेंगे ईआर इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम की बात हम लोग यहां पर करेंगे। ध्यान दीजिएगा, इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम जो होता है यह कोशिका का कंकाल कहा जाता है। हमने कल आपको थोड़ा सा इस चीज के बारे में बताया था कि मान लीजिए अगर आपके शरीर में सिर्फ और सिर्फ सेल होता, स्केलेटन सिस्टम नहीं होता, कंकाल तंत्र अगर नहीं होता, तो क्या हम खड़े हो पाते? क्या आपको पता है कि क्या हम खड़े हो पाते? बिल्कुल नहीं हो पाते, ठीक है। हम चाहकर भी खड़े नहीं हो पा सकते थे। अगर हमारे अगर जबड़े में हड्डी नहीं होता तो क्या हम बोल पाते? नहीं बोल पाते। क्या अगर हमारे पैरों में कंकाल तंत्र नहीं होता तो क्या हम लोग चल पाते? खड़ा ही नहीं हो पाते तो चल कैसे पाते? तो कंकाल तंत्र क्या करता है, किसी भी चीज को यांत्रिक सहारा, मैकेनिकल असेसमेंट देने का काम करता है, ठीक है। मैकेनिकली असिस्ट करने का, सहारा देने का काम करता है, वो है कंकाल तंत्र का। और जो ईआर रेटिकुलम होता है, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम होता है, यह कोशिका का कंकाल तंत्र कहा जाता है। और कंकाल तंत्र के बारे में हमने आपको बताया कि यह क्या करता है, कि यह कोशिका को खड़ा होने में सहायता करता है, ठीक है। अच्छा, इसलिए इसको क्या कहता है, कोशिका का कंकाल तंत्र कहा जाता है। और कोशिका को ये यांत्रिक सहायता, इंटरनल हेल्प करता है, आंतरिक सहायता ये करता है। क्लियर है हमारी बात? अच्छा, उसके आगे की चर्चा करें हम लोग तो जो हमारा इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम था इसको दो पार्ट में डिवाइड किया गया था। इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम को दो पार्ट में डिवाइड किया गया, पहला आपका स्मूथ ईआर और दूसरा आपका रफ ईआर। क्लियर है हमारी बात? दो तरह का आपका ईआर था, एक स्मूथ और दूसरा आपका रफ। ध्यान दीजिएगा, अगर स्मूथ ईआर है, अगर कोई प्लेन सरफेस है, तो क्या उस पे आपका चलना संभव है? जितना प्लेन सरफेस होगा उस पर चलना उतना ही ज्यादा कठिन होगा। अगर फ्रिक्शन नहीं होगा, वहां पर कोई उबड़ खाबड़ होगा नहीं होगा, वहां पे क्या हो जाएगा आपका स्मूथ सरफेस हो जाएगा। तो स्मूथ सरफेस पे काइडो कार्बोहाइड्रेट और वसा, स्मूथ क्या मतलब क्या प्लेन। हमारा अगर बसा देखिएगा स्किन पर जो बसा होता है वो क्या है आपका प्लेन है। तो ये आपका किसका निर्माण करता है, smooth R E R. Smooth ER के द्वारा बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, इसको ध्यान दीजिएगा। स्मूथ ईआर के द्वारा कार्बोहाइड्रेट तथा वसा का निर्माण होता है और रफ ईआर के द्वारा राइबोसोम का निर्माण होता है, जिसे प्रोटीन की फैक्ट्री या फिर राइबोसोम पर प्रोटीन का निर्माण होता है। यहां से एक प्रश्न आपसे पूछा जाता है कि इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के किस पार्ट पर प्रोटीन का निर्माण होता है, स्मूथ ईआर या फिर आपका रफ ईआर। आपका आंसर होगा रफ ईआर, चूंकि रफ ईआर पे आपका क्या बनता है, राइबोसोम होता है, जो कि प्रोटीन को बनाने में सहायक होता है। क्लियर है हमारी बात? आइए आगे की चर्चा को हम लोग स्टार्ट करते हैं। उसके बाद हमने देखा कि राइबोसोम, जो हमारा राइबोसोम होगा, जो हमारा राइबोसोम होगा वह क्या करेगा, इस चीज की चर्चा हम लोग करते हैं। देखिए जो हमारा राइबोसोम होगा, जो हमारा राइबोसोम होगा, सबसे पहले यह कोशिका के अंदर सबसे छोटा भाग होता है। कोशिका का अगर आपसे सबसे छोटा भाग पूछा जाएगा तो आपको आंसर याद रखना है किसका, आपको आंसर याद रखना है कि राइबोसोम होता है। कोशिका का सबसे छोटा भाग आपका राइबोसोम ही होता है। कोशिका का सबसे छोटा भाग जो आपका होता है वो क्या होता है, वो आपका होता है राइबोसोम। कोशिका का सबसे छोटा भाग कौन सा होता है आपका, राइबोसोम होता है। क्लियर है? अगर आगे की हम लोग चर्चा को स्टार्ट करें तो जो आपका राइबोसोम है इसे प्रोटीन की फैक्ट्री भी कहते हैं। अगर राइबोसोम है तो इसे हम लोग क्या कहेंगे, प्रोटीन की फैक्ट्री भी कहते हैं। प्रोटीन की फैक्ट्री हम लोग किसको कहते हैं, हम लोग राइबोसोम को कहते हैं। क्लियर है हमारी बात? अगर उससे आगे की चर्चा को हम लोग स्टार्ट करें, उससे अगर आगे की चर्चा को हम लोग स्टार्ट करें तो आपको याद रखना है कि जो हमारा जो हमारा 17S होता है और एक होता है आपका राइबोसोम को दो पार्ट में डिवाइड किया गया, एक आपका 70S और दूसरा आपका 80S। जो आपका 70S होता है वह क्या करता है, हल्का होता है तथा प्रोकैरियोटिक होता है, और जो 80S होता है वह भारी होता है तथा यूकैरियोट होता है। इसको आप लोग एक बार आसानी के साथ देखिए, फिर हम लोग आगे की चर्चा को स्टार्ट करते हैं। ध्यान से इसको समझने का प्रयास कीजिए आप लोग।
आइए, आप लोगों ने देख लिया होगा कि कैसे कैसे ये काम होता है। देखिए ध्यान दीजिएगा, जो हमारा राइबोसोम था वो 70S और 80S दो प्रकार में इसको डिवाइड किया गया। जो पहले आएगा वो ज़्यादा हल्का होगा, जो हमारा पहले आएगा वो हल्का होगा, और जो हमारा बाद में आएगा वो क्या होगा, भारी होगा। ध्यान दीजिएगा इस चीज़ को कि जो आपका पहले आएगा, जो आपका पहले आएगा वो आपका हल्का होगा, और जो आपका बाद में आएगा वो भारी होगा। और इस चीज को देखिए तो जो आपका 17S है वो पहले आया है तो ये क्या होगा आपका हल्का होगा। जो 17S होगा वो क्या होगा आपका हल्का होगा, और जो हल्का होगा वो पहले आया होगा, और पहले आया होगा इसका मतलब है कि वो प्रोकैरियोटिक है। जो पहले आया है वो प्रोकैरियोटिक है, और जो बाद में आया है वो यूकैरियोटिक है। इसको हमने कल आपको बताया था कि विकास से पहले की कहानी, अगर विकास से पहले की कहानी की बातें होंगी, अगर विकास से पहले की कहानी की बात होगी तो वो आपका प्रोकैरियोटिक होगा, और अगर वो विकास के बाद की कहानी है तो आपका वो यूकैरियोटिक कहलाएगा। क्लियर है हमारी बात यहां तक आप लोगों को? कहीं से कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए। अगर इस आगे की चर्चा को हम लोग स्टार्ट करें तो जो आपका 17S होगा वो आपका प्रोकैरियोटिक होगा और 80S क्या होगा, यूकैरियोटिक होगा, क्योंकि विकास से पहले की कहानी प्रोकैरियोटिक और विकास से बाद की कहानी आपका वो यूकैरियोटिक होता है। प्रोकैरियोटिक और यूकैरियोटिक की चर्चा आगे हम लोग प्लांट सेल में करेंगे, ठीक है ना। प्रोकैरियोटिक और यूकैरियोटिक की चर्चा हम लोग आगे करेंगे, वहां पर आपको हम डिटेल में बताएंगे कि कैसे प्रोकैरियोटिक और यूकैरियोटिक कार्य करता है। क्लियर है हमारी बात? आइए चलिए, उम्मीद है ये भी चीज आप लोगों को समझ में आ गया होगा। उसके आगे की कहानी को अगर हम लोग स्टार्ट करें तो ये है हमारा बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज जो हमने राइबोसोम देखा। राइबोसोम में अब आइए डीएनए की बात करते हैं। जो हमारा केंद्रक अम्ल होता है, एक होता है आपका डीएनए और दूसरा होता है आपका आरएनए। डीएनए को पहले दो पार्ट में डिवाइड किया गया, न्यूक्लियाइज और फॉस्फेट में। न्यूक्लियाइज को हम लोग शुगर और नाइट्रोजन बेस में डिवाइड करते हैं। शुगर से आपका एक राइबोज और डाइऑक्सीराइबोज निकलता है और नाइट्रोजन से आपका आपका एक होता है प्यूरीन और पाइडेरिन, एक से निकलता है आपका एडिनिन और दूसरा से आपका निकलता है ग्वानिन और पायरिडीन से आपका निकलता है साइटोरनिन और थाइमिन निकलता है। यहां से आपको इतना चीज आपको इस फिगर को सिर्फ याद रखना है, आपको इस फिगर को सिर्फ और सिर्फ याद रखना है, इससे आपका काम आसानी के साथ हो जाएगा। यहां से प्रश्न ज्यादा आपसे नहीं पूछा गया है, फिर भी हमारा काम है कि आपको करवाया जाए, ठीक है। अगर आगे की ओर की चर्चा को हम लोग स्टार्ट करेंगे तो आइए देखते हैं हम लोग सेंट्रोसोम की चर्चा करें। ये सब किसका बात हो रहा है? अभी बात हो रहा है, अभी जो बातें चल रही हैं ये बात चल रही है कोशिकांग की बात चल रही है कि कोशिका में कौन कौन से अंग पाए जाते हैं, उन सब चीजों की यहां पर आपको जानकारी दी जा रही है। उसमें हमारा आता है सेंट्रोसोम आता है। सेंट्रोसोम करता क्या है, इसको आप लोग ध्यान से समझिए। यह जो है कोशिका विभाजन में मदद करता है। सेंट्रोसोम आपका कोशिका के विभाजन में मदद करेगा। सेंट्रोसोम आपके कोशिका के विभाजन में मदद करेगा। सेंट्रोसोम जो होता है आपका केवल जंतु कोशिका में पाया जाता है। बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज है, यहां से प्रश्न आपको पूछा गया है कि जो आपका सेंट्रोसोम है वो कहां पाया जाता है। तो जो आपका सेंट्रोसोम होगा वह कोशिका में विभाजन में मदद करता है या केवल जंतु कोशिकाओं में पाया जाता है। पादप कोशिका में विभाजन सेल प्लेट के द्वारा होता है। पादप कोशिका में विभाजन जो होता है वह आपका सेल प्लेट के द्वारा होता है। और देखिए इस स्लाइड को आप लोग आसानी के साथ देखिए, फिर हम आपको बताते हैं। देख लिया आप लोगों ने, आइए चलिए आगे की चर्चा को हम लोग स्टार्ट करते हैं। देखिए यह जो सेंट्रोसोम होता है यह कोशिका के विभाजन में मदद करता है। यह केवल जंतु कोशिका में पाया जाता है। यह जो है आपका केवल जंतु कोशिका में पाया जाएगा। जो आपका सेंट्रोसोम होता है वह केवल आपका जंतु कोशिका में पाया जाएगा। क्लियर है हमारी बात? अगर आगे की चर्चा को हम लोग करें तो जो आपका यह जो है पादप कोशिका में जो विभाजन होता है सेल प्लेट के द्वारा होता है। पादप कोशिका में विभाजन सेल प्लेट के द्वारा होता है। याद रखिएगा इस चीज को। पादप कोशिका का जो विभाजन होगा वह सेल प्लेट के द्वारा होता है। ठीक है जी, आइए आगे देखिए, सेंट्रोसोम की खोज किसने की थी? सेंट्रोसोम की खोज बोबेरी ने की थी।
आपका एक प्रश्न होगा कि जो हमारा सेंट्रोसोम है, जो हमारा सेंट्रोसोम है वो क्या, इसकी जरूरत हम लोगों को क्या पड़ी और कोशिका विभाजन से क्या क्या होता है। ध्यान दीजिएगा, मेरी तरफ आप लोग ध्यान दीजिए कि जो हमारा सेंट्रोसोम है वह क्या करता है, एक कोशिका के जुड़ टूटने पर कम से कम दो नई कोशिकाओं का निर्माण होता है। एक पुरानी कोशिका टूट के कम से कम दो पुरानी कोशिकाओं का निर्माण करती है, दो पुरानी कोशिकाओं का निर्माण करती है और इसे हम लोग क्या कहते हैं, कोशिका विभाजन कहते हैं। और ये किसके कारण होता है, यह आपका सेंट्रोसोम के कारण होता है। ध्यान दीजिएगा, यहां से एक प्रश्न आपसे ये भी पूछता है कि सबसे ज्यादा कोशिका का विभाजन किसमें होता है। बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है, यहां से प्रश्न आपका आया भी है कि सबसे ज्यादा कोशिका का विभाजन किस जगह होता है। याद रखिएगा, लीवर में सबसे ज्यादा कोशिका का विभाजन होता है। आपके यकृत में सबसे ज्यादा कोशिका का विभाजन होता है। ऐसा क्यों होता है और किस लिए होता है, इसको आप लोग ध्यान से समझिए। और सबसे कम आपका जो कोशिका का विभाजन होगा वह होगा आपका मस्तिष्क में होता है, न्यूरॉन में होता है। न्यूरॉन कहाँ पाया जाता है, मस्तिष्क में पाया जाता है। इसको आप लोग ध्यान से समझिए कि ये होता कैसे है और इसका कारण क्या होता है। देखिए, जो आपका सेंट्रोसोम है यकृत में सबसे ज्यादा पाया जाता है और जहां पर सेंट्रोसोम की पाया, जहां पर ज्यादा पाया जाएगा वहां पर आपका कोशिका का विभाजन सबसे ज्यादा होगा, वहां पर आपका कोशिका का विभाजन सबसे ज्यादा होगा। तो एक चीज आपके दिमाग में ये प्रश्न आता होगा कि सर मानव के न्यूरॉन में सेंट्रोसोम नहीं पाया जाता है, ठीक है, मानव के न्यूरॉन में आपका सेंट्रोसोम नहीं पाया जाता है और न्यूरॉन कहाँ होता है, आपका मस्तिष्क में होता है। तो मस्तिष्क में कोशिका का विभाजन अगर नहीं होता है तो कैंसर क्यों हो जाता है? क्योंकि कैंसर होता किस लिए है? कैंसर होता है कि अनकंट्रोलेबल, अनकंट्रोलेबल सेल डिवीजन, अगर कोशिका का अनियंत्रित विभाजन स्टार्ट हो जाए तो उस स्थान पर आपको क्या हो जाता है, कैंसर हो जाता है। तो मस्तिष्क में जब आपका सेंट्रोसोम है ही नहीं तो आपका कोशिका का विभाजन होगा ही नहीं, और अगर कोशिका का विभाजन नहीं हो रहा है तो फिर ब्रेन ट्यूमर कैंसर क्यों हो जाता है? आपका ये क्वेश्चन जायज है। आंसर आपका ये होगा कि मानव के न्यूरॉन में, मानव के मस्तिष्क में जो न्यूरॉन पाया जाता है उसमें सेंट्रोसोम नहीं होता है, ठीक है, लेकिन कुछ परसेंट मात्रा में एक एंजाइम पाया जाता है जो कभी-कभी क्या कर देता है, उस न्यूरॉन का विभाजन करा देता है, उस न्यूरॉन के सेल का डिवीजन करवा देता है, ठीक है। और वो जो डिवीजन करवा देता है फिर वो डिवीजन आपका रुकता नहीं है, वो आपका डिवीजन रुकता नहीं है और अनवांटेड तरीके से न्यूरॉन में सेल डिवीजन होने लगता है और फिर वही आपका डॉक्टर उसको ब्रेन ट्यूमर का नाम दे देता है। क्लियर है हमारी बात? दो क्वेश्चन याद रखने आपको कि सबसे ज्यादा कोशिका विभाजन यकृत में, यही कारण है यकृत में अगर थोड़ा बहुत टूट फूट हो गया तो ऑटोमेटिक मैनेज हो जाता है, लेकिन अगर मस्तिष्क में अगर तो न्यूरॉन, मानव के मस्तिष्क के न्यूरॉन में अगर कहीं टूट फूट हो गया फिर वो आप गए काम से गए, ठीक है। चलिए आइए आगे का सीरीज हम लोग देखते हैं। लाइसोसोम। लाइसोसोम ये करता क्या है? ये कोशिका के अंदर पाचन करता है। ये बात पूरी तरीके से सही नहीं है, ये किताबी भाषा में दिया गया है कि आपको ये कोशिका के अंदर पाचन करता है। आप लोग इसको देखिए फिर हम आपको बताते हैं। जो आपका लाइसोसोम होता है वो क्या करता है, आइए इस फिगर को देखते हैं और लाइसोसोम का डिटेल में कार्य समझते हैं। आइए देखिए, ये हमारा क्या था, ये लाइसोसोम था, ये लाइसोसोम था, ये एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम था, सेंट्रोसोम भी समझ लिया हमने, माइक्रोकॉन्ड्रिया की भी चर्चा हो गई, राइसोसोम की भी चर्चा हो गई, गोल्जी बॉडी आपका बचता है, प्रोटोप्लाज्म की भी चर्चा हो गई, न्यूक्लियस की चर्चा भी आपको बाकी है। देखिए लाइसोसोम करता क्या है। लाइसोसोम क्या करता है कि लाइसोसोम के अंदर एक हाइड्रोलाइटिक एंजाइम पाया जाता है। इसके अंदर कौन सा एंजाइम पाया जाता है आपका, याद रखिएगा, हाइड्रोलाइटिक एंजाइम। आपका एक हाइड्रोलाइटिक एंजाइम इस लाइसोसोम के अंदर पाया जाता है। करता क्या है ये कि ये सब पर दबाव, गांव में एक गुंडा होता है, गांव में एक दबंग आदमी होता है, वो क्या करता है, सारा गांव उससे डरता है और अपना अगर उसको आप उसको मैनेजर बना दो, उस दबंग आदमी को अगर उस गांव का अगर आप मैनेजर बना दीजिएगा तो देखिए गांव से गंदगी खत्म हो जाएगा, गांव में आपका चोरी की घटनाएं खत्म हो सकती हैं, गांव में आपका डिसिप्लिन सुधर जाएगा, काफी सारी चीजें अच्छी चीजें हो सकती हैं। ऐसा क्यों होता है कि उससे सब आदमी डरता है, उससे सब आदमी क्या होता है, डरता है। वैसे ही ये लाइसोसोम है, ये एक तरीके से सेल का बॉस होता है, कोशिका के अंदर ये बॉस का कार्य करता है। ये माइक्रोकॉन्ड्रिया से पूछेगा कि भाई तूने ऊर्जा क्यों नहीं बनाया, ये सेंट्रोसोम को कहेगा कि भाई तूने सेल डिवीजन क्यों नहीं करा, ये इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम को बोलेगा कि भाई तूने अपना कार्य करा कि नहीं करा, वो आपसे लाइसोसोम से पूछेगा कि तूने प्रोटीन क्यों नहीं बनाया। अब मान लीजिए कोई प्रोटीन नहीं बनाया, कोई अपना काम सही तरीके से नहीं किया, तो गुस्सा में क्या करेगा कि इसी हाइड्रोलाइटिक एंजाइम को ऐसे करके ये छिड़क देगा। ये क्या करेगा, ऐसे छिड़क देगा। और जैसे ही उसने हाइड्रोलाइटिक एंजाइम को छिड़क दिया, कोशिका क्या हो जाएगा, पूरा का पूरा कोशिका ही पड़ जाएगा। और एक कहावत है गांव में कि किया एक और परा सब पर, ठीक है ना, कोई एक गलत काम करता है और उसका इफेक्ट पूरे जगह पर आ जाता है। तो यही होता है कि अगर किसी ने गलत किया है, हाइड्रोलाइटिक एंजाइम ने गलती से अगर अपना लाइसोसोम ने हाइड्रोलाइटिक एंजाइम अगर फेंक दिया तो सारा का सारा कोशिका तबाह हो जाएगा, वो कोशिका आपका तबाह हो जाएगा। इसलिए इससे सब डर के रहता है, ठीक है। फिर भी ये कभी-कभी बेचारे क्या करते हैं, क्या करते हैं, इस हाइड्रोलाइटिक एंजाइम को फेंक देते हैं। तो आपका प्रश्न होगा कि अगर हाइड्रोलाइटिक एंजाइम क्यों लाइसोसोम में पाया जाता है। ध्यान दीजिएगा, इस चीज को आपको समझना जरूरी है। जो आपका हाइड्रोलाइटिक एंजाइम है, जो आपका हाइड्रोलाइटिक एंजाइम लाइसोसोम में पाया जाता है, उसकी हमारे क्या जीवन में जरूरत नहीं है? बिल्कुल जरूरत है। आप देखिए, आपको कोई देखे होंगे कहीं भी आपको चोट लग जाता है, तो जहां पर चोट लग जाता है वहां का सेल क्या हो जाता है, काला पड़ जाता है। वहां की कोशिका क्या हो जाती है, काला पड़ जाती है। क्या आप लोग जानते हैं कि वो काला क्यों पड़ता है? नहीं पता है तो आप जान लीजिए कि वहां की जो कोशिका होती है चोट लगने के कारण मर जाती है, चोट लगने के कारण मर जाती है। तो वहां पर धीरे धीरे देखिएगा कि नई कोशिका आती है तो वो रंग जो है आपका सफेद हो जाता है। तो ये किसका काम है? ये इसी लाइसोसोम का कार्य है। इसी हाइड्रोलाइटिक एंजाइम की सहायता से ये कोशिका का अंतः सफाई भी करता है, आंतरिक सफाई भी करता है। और जब तक वहां पर सफाई नहीं होगा, जब तक नई पुरानी चीज नहीं हटाओगे तो नई चीज कैसी आएगी वहां पर? मान लीजिए एक स्थान है, वहां पर दो चीजें आपको रखनी है, तो जब तक पहली वाली चीज को नहीं हटाएंगे तो आप दूसरी वाली चीज को कैसे वहां पर एडजस्ट कर सकते हैं? नहीं कर सकते हैं। वही काम करता है आपको लाइसोसोम, ठीक है। पहले तो ये कोशिका का गार्डिंग भी करता है कि भाई तू अपने सही, सभी कोई अपना फंक्शन सही से कर रहा है कि नहीं कर रहा, नहीं कर रहा है तो इस पे एंजाइम छिड़क दो, सारा का सारा कोशिका खत्म, फिर एक नई कोशिका वहां पर निर्माण करेगी जो कि आपका सारा का सारा काम करेगा। क्लियर है हमारी बात? आइए आगे की चर्चा को हम लोग शुरू करते हैं।
लाइसोसोम को सुसाइड बैग कहा जाता है, हमने बता ही दिया, और इसकी खोज डी दुबे ने की थी, ये भी आपको याद रखना है। उसके बाद आइए न्यूक्लियस। न्यूक्लियस से सिर्फ आपको इतना ख्याल रखना है, इसकी खोज रॉबर्ट ब्राउन ने की थी और इसे कोशिका का दिमाग कहा जाता है। इसे कोशिका का दिमाग कहा जाता है। इसमें 80% प्रोटीन पाया जाता है। ध्यान से समझिएगा इसको कि जो आपका लाइसोसोम है, जो आपका आपका न्यूक्लियस है, जैसे कि अगर आपको पता होना चाहिए कि आपके पास कोई 10 चीज है, दसों चीज को अगर आपको एक साथ अगर कंट्रोल करना हो तो उसके लिए आपको क्या चाहिए? उसके लिए आपको एक गवर्निंग बॉडी चाहिए, कंट्रोलिंग बॉडी चाहिए। तो वही कंट्रोलिंग बॉडी है आपका न्यूक्लियस। न्यूक्लियस क्या करता है कि सेल का दिमाग होता है, ये कोशिका का दिमाग है, और वो सारा चीज देखता रहता है और सबको इनपुट देता रहता है। जैसे अगर आपका लाइसोसोम का कार्य है प्रोटीन बनाना, तो क्यों नहीं बना रहा है, कम मात्रा में बना रहा है, ज्यादा मात्रा में बना रहा है, ये कौन बताएगा? न्यूक्लियस का कार्य है, ठीक है। लाइसोसोम कोशिका का सफाई का कार्य कौन बताएगा कि हाँ भाई वो कोशिका मृत हो गया है, एक नई कोशिका का निर्माण करना है, इसलिए आप अपना जादू हाइड्रोलाइटिक एंजाइम फेंक दीजिए। वो कौन कहेगा? न्यूक्लियस कहेगा। न्यूक्लियस कहेगा और लाइसोसोम छिड़क देगा, अपना एंजाइम छिड़क देगा। तो इसलिए इसे कोशिका का दिमाग कहा जाता है। इसमें 80% जो है वो आपका प्रोटीन पाया जाता है, ठीक है। आइए आगे की ओर हम लोग बढ़ेंगे। उसके बाद आपका कोशिका में लवक पाया जाता है, प्लास्टिड जिसको हम लोग बोलते हैं, ठीक है ना। लवक आपका तीन प्रकार का होता है। एक आपका होता है हरित लवक, दूसरा होता है आपका दूसरा होता है आपका वर्णित लवक और तीसरा होता है आपका अवर्णित लवक। इस तीनों की चर्चा को हम लोग करेंगे। क्लोरोप्लास्ट, क्रोमोप्लास्ट और ल्यूकोप्लास्ट, तीन प्रकार का आपका प्लास्ट होता है। आइए देखते हैं सबसे पहले हरित लवक। इस लवक की चर्चा डिटेल में हम लोग कहां करेंगे? फोटोसिंथेसिस में करेंगे। फोटो फोटोसिंथेसिस में इसकी डिटेल में चर्चा करेंगे। यहां पर आपको याद रखना है कि हरित लवक में भोजन का निर्माण होता है, इसके कारण यह जो है आपका पत्ती तथा तना में पाया जाता है। हरित क्लोरोप्लास्ट आपका पेड़ के पत्ती तथा तना में पाया जाता है। जो आपका क्रोमोप्लास्ट होता है ये क्या करता है आपका, यह आपका रंग प्रदान करता है। ये क्या है आपका क्रोमोप्लास्ट और ये क्या है आपका ल्यूकोप्लास्ट।
ये क्या करता है? यह आपका भोजन का संग्रह करता है, जड़ तथा फलों में पाया जाता है, यह रंग प्रदान करता है। जैसे टमाटर का लाल रंग, टमाटर का लाल रंग लाइकोपेज के द्वारा, मिर्च का लाल रंग लाइकोपेज के द्वारा, गाजर का कैरेटीन के द्वारा और चुकंदर का बीटानिन के द्वारा पाया जाता है। ठीक है, ये चीजें आपको याद रखनी है। यहां से प्रश्न आपका आया है। अगर उससे आगे की चर्चा को हम लोग खींचेंगे तो आपको ये चीज पता होना चाहिए कि कोशिका के प्रकार, दो प्रकार के कोशिका होता है। आइए देख लेते हैं Short में कि कोशिका कितने प्रकार के होते हैं। दो प्रकार की आपकी कोशिका है, एक आपका प्रोकैरियोटिक और दूसरा है आपका यूकैरियोटिक। प्रोकैरियोटिक जिसे प्रारंभिक कोशिका कहा जाता है, यानी कि इसमें अपूर्ण विकास हुआ है। लिख लीजिए इसको, अपूर्ण विकास, अपूर्ण विकास, इनकम्प्लीट डेवलपमेंट, ठीक है। और ये पूर्ण विकसित, ये आपका क्या है? पूर्ण विकसित है, ठीक है। अब आइए गुणसूत्र की चर्चा करें हम लोग। जो आपका गुणसूत्र है इसकी खोज वाल्डेयर ने की थी। गुणसूत्र की खोज वाल्डेयर ने की थी। इसके उस ऊपरी भाग को हम लोग सैटेलाइट कहते हैं, मध्य भाग को सेंट्रोमर तथा निचले भाग को टेलोमर कहते हैं। और ये तीनों चीज आपको याद रखना है कि गुणसूत्र के ऊपरी भाग को सैटेलाइट, मध्य भाग को आपको सेंट्रोमर और निचले भाग को टेलोमर कहते हैं। ये चीजें आपको याद रखनी है क्योंकि यहां से प्रश्न आपके पूरे पूरे पूछे जाते हैं। ठीक है, आइए आगे की चर्चा को देखते हैं कि आगे हमारा क्या है। अब गुणसूत्र तीन में, गुणसूत्र में तीन प्रकार का आरएनए को हम लोग तीन पार्ट में डिवाइड करते हैं, एमआरएनए, टीआरएनए और आपका rRNA, messenger RNA, transformation RNA और रिस्टोर आरएनए। देखिए जिस कोशिका में कोशिका विभाजन होता है उसको हम लोग क्या बोलते हैं? सेल डिवीजन बोलते हैं। जिस कोशिका में कोशिका का विभाजन होता है उसे हम लोग मदर सेल बोलते हैं, मातृत्व कोशिका बोलते हैं। इसको हम लोग क्या बोलते हैं? मातृत्व कोशिका बोलते हैं। तथा विभाजन के बाद जो कोशिका बनती है उसे हम लोग डॉटर सेल कहते हैं। जंतु में विभाजन सेंट्रोसोम तथा पादप में सेल प्लेट द्वारा होता है। बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है सेल डिवीजन में। इसको आप लोग मार्क करके लिख लीजिए, इंपॉर्टेंट। इसको आप लोग मार्क करके इंपॉर्टेंट लिख लीजिए। ध्यान दीजिएगा कि जिस कोशिका में विभाजन होगा, जैसे कि जिस माँ के गर्भ से बच्चा पैदा लेता है तो माँ को क्या बोलते हैं हम लोग? मदर। और बच्चे को क्या बोलते हैं? डॉटर, बेटा बेटी बोलते हैं। वही होता है कि जहां से पैदा हुआ उसको मदर सेल, और जो पैदा हुआ वो क्या हो गया? डॉटर सेल होता है। क्लियर है? यह जो आपका एमआरएनए होता है तीन प्रकार का, सेंट्रोसोम में भी जो आपका क्रोमोसोम है उसमें तीन प्रकार का विभाजन होता है, एक असूत्री, एक समसूत्री और एक अर्धसूत्री। और इस तीनों की चर्चा आगे हम लोगों को कंप्लीट तरीके से प्रजनन सिस्टम में करना है, तो इसलिए इसको हम लोग यहीं पे रहने देंगे। अगर आगे की चर्चा को स्टार्ट करें तो ये देखिए जो असूत्री विभाजन है, थोड़ा सा इसको समझते जाइएगा और डिटेल चर्चा जैसा कि हमने बताया कि प्रजनन तंत्र में इसकी डिटेल चर्चा को हम लोग करेंगे। ध्यान दीजिएगा, जो हमारा असूत्री विभाजन होता है यह किसमें होता है? यह आपका जीवाणु में होगा, विषाणु में होगा, प्रोकैरियोटिक में होगा। और प्रोकैरियोटिक का मतलब अपूर्ण विकसित, जीवाणु भी अपूर्ण विकसित होता है, विषाणु भी अपूर्ण विकसित होता है। और इसे मदर सेल का क्या, असूत्री विभाजन में आपका मदर सेल का आकार बड़ा होने लगता है। अगर असूत्री विभाजन है तो मदर सेल का ही आकार जो है वो बड़ा होने लगेगा। अगर समसूत्री विभाजन है तो मदर सेल टूटकर आपका डॉटर सेल में बनता है और इसमें आपको हम लोग समसूत्री विभाजन में आते हैं। ठीक है, इसका पांच अवस्था होता है। समसूत्री विभाजन का आपका पांच अवस्था होता है, interphase, prophase, metaphase, anaphase, telophase, सब की चर्चा डिटेल में हम लोग करेंगे। इसलिए जहां अभी हम लोग कोशिका पर हमारा ध्यान है तो कोशिका के अंदर जो जो चीज आते हैं उसको हम लोग डिस्कस कर रहे हैं, इस सब की चर्चा हम लोग डिटेल में करेंगे। ध्यान में आप लोग रफली इसको समझिएगा कि अगर असूत्री विभाजन होगा उसमें मदर सेल बढ़ जाएगा, अगर समसूत्री विभाजन होगा तो मदर सेल से दो डॉटर सेल बनेगा, और अगर अर्धसूत्री विभाजन है तो इसमें जो है क्या होता है कि मदर सेल की संख्या ही घट जाती है, मदर सेल की संख्या ही घट जाती है। यह केवल जनन कोशिका में होता है, इसमें क्रोमोसोम की संख्या आधी हो जाती है, इसमें क्रॉसिंग ओवर की घटना होती है और क्रॉसिंग ओवर कुछ इस प्रकार से होता है। वो हम लोग एक्स वाई और एक्स एक्स से समझेंगे कि एक्स वाई और एक्स एक्स ये ही जो होता है, इसको हम लोग डिटेल में इसको क्रॉसिंग ओवर की घटना को हम लोगों को समझना है, जो कि हम लोग समझेंगे आगे चलकर। आइए आगे देखते हैं हम लोग किसकी चर्चा करेंगे, सिंड्रोम की। क्रोमोसोम में आपका एक सिंड्रोम भी पाया जाता है जो सेल के अंतर्गत आता है और इस चीज को हम लोग समझते हैं। आइए, क्रोमोसोम में होने वाली अनियमितता को हम लोग क्या बोलते हैं, सिंड्रोम बोलते हैं।
एक होता है आपका टर्नर सिंड्रोम, दूसरा होता है आपका डाउन सिंड्रोम, तीसरा होता है आपका क्लिनफेल्टर और चौथा होता है आपका पटाउ सिंड्रोम। सिंड्रोम की चर्चा हम लोग जनन तंत्र में करेंगे, ठीक है। जनन तंत्र जब आएगा, मनुष्य का जनन तंत्र, वहां पर हम लोग डिटेल से इन सब चीजों की चर्चा को करेंगे। तो आइए अगला देखते हैं कि अगला हमारा है गोल्जी बॉडी। गोल्जी बॉडी ये क्या है आपका, इसकी खोज गोल्जी ने की थी, यह यातायात में सहायक होता है। इससे एक चीज आपको समझ में आना चाहिए कि गोल्जी बॉडी का कार्य क्या है। मान लीजिए अभी हम आपको पढ़ा रहे हैं, हम आपको पढ़ा रहे हैं तो हमारे कंठ में, मुंह में ज्यादा हमको एनर्जी चाहिए तभी तो हम बोल पाएंगे। अगर हम चल रहे हैं तो उस समय हमको क्या है, पैर में ज्यादा एनर्जी चाहिए। तो आपको पता है कि एक सेल में एक माइक्रो, हर सेल में आपका एक माइक्रोकॉन्ड्रिया होगा और उसी से ऊर्जा का निर्माण होगा। तो मान लीजिए हमारे जो कंठ में जो सेल है उसमें कितनी ही ऊर्जा बनेगी, क्योंकि हमारे पूरे शरीर में ऊर्जा बन रहा है, हर सेल में आपका कुछ ना कुछ माइक्रोकॉन्ड्रिया से ऊर्जा बन रहा है। तो ये जो गोल्जी बॉडी होता है क्या करता है कि मान लीजिए अगर हमारे कंठ में ज्यादा ऊर्जा की जरूरत है तो नीचे से सारा ऊर्जा लाकर ये जिस पार्ट जहां पर आपको ऊर्जा की जरूरत होगी वो उसको लाके देगा। मान लीजिए अगर हम चल रहे हैं तो हमको पैर में ज्यादा ऊर्जा की जरूरत है तो गोल्जी बॉडी जो है कि सारा शरीर का जो आपका ऊर्जा है, माइक्रोकॉन्ड्रिया से जो ऊर्जा बना है उसको पैर की तरफ लेके जाएगा और फिर हम आसानी के साथ चल पाते हैं। तो ये परिवहन का काम करता है, ये यातायात में सहायक है। अगर गोल्जी बॉडी नहीं होता तो क्या हम बोलते बोलते रुक जाते? जितना हमारा कंठ का सेल ऊर्जा बनाता उतना ही देर हम बोल पाते, उसके बाद हम लोग नहीं बोल पाते, ठीक है। उसके अलावा जो हम लोग बोल पाते हैं, हमको शरीर के विभिन्न दूसरे सेल से हमको ऊर्जा मिलती है और वो लाके कौन देता है आपका गोल्जी बॉडी लेता है, इसलिए इसे यातायात में ये सहायक होता है। क्लियर हमारी बात? आइए आगे की चर्चा को स्टार्ट किया जाए तो उसके बाद आपका है, तो यही था आज का हमारा सीरीज, ठीक है। जो कोशिकांग के जो अंग थे इसकी चर्चा हम लोगों ने इस क्लास में कर ली है। कोशिका के अंग की चर्चा हम लोगों ने इस क्लास में कर ली है। फिर हम लोग कल से एक नया टॉपिक स्टार्ट करेंगे, ठीक है। तो आज के लिए हम लोग इतना ही रखेंगे, तब तक के लिए आपका शुक्रिया।